इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Momate-XL Cream सामयिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स नामक दवाओं के एक समूह के अंतर्गत आता है। यह एक्जिमा, सोरायसिस और डर्मेटाइटिस जैसी सूजन और खुजली वाली त्वचा की स्थिति का इलाज करने में प्रभावी है। यह शरीर में उन रसायनों के कार्यों को कम करके काम करता है जो त्वचा की सूजन का कारण बनते हैं। जब सही तरीके से उपयोग किया जाता है तो यह एक सुरक्षित और प्रभावी उपचार होता है। सोरायसिस के उपचार में यह पपड़ीदार, खुजली वाले पैच को कम करता है जो कोहनी, घुटनों, खोपड़ी और शरीर के अन्य भागों पर विकसित हो सकते हैं। एक्जिमा और जिल्द की सूजन के उपचार में यह आपकी त्वचा की जलन की प्रतिक्रिया के कारण होने वाली लालिमा, दाने, दर्द या खुजली को कम करता है। इस प्रकार यह आपके आत्मसम्मान और आत्मविश्वास में सुधार करता है क्योंकि आपकी उपस्थिति बदलती है। आपको हमेशा निर्धारित क्रीम या मलहम का उपयोग करना चाहिए और केवल वही राशि लागू करनी चाहिए जो आपको बताई गई है। जब तक इसका पूरा लाभ पाने के लिए बताया गया है, तब तक इसका इस्तेमाल करते रहें। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ करके सुखा लें और क्रीम लगाएं। लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक कि हाथ प्रभावित क्षेत्र न हो। Momate-XL Cream एक स्टेरॉइड है। यह कुछ ऐसे केमिकल मैसेंजर यानी कि प्रोस्टाग्लैंडीन के उत्पादन को रोकता है जो त्वचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।